नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel RPSC maker पर। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है बहु आवेशों के मध्य बल एवं अध्यारोपण का सिद्धांत, Force among many charge and principle of superposition. तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पे फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे आपको हमारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिल सकें। तो दोस्तों, आपको जानकारी के लिए एक बात और बता देता हूँ, यदि आप इस टॉपिक की पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन अवश्य करें, उसका जो लिंक है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो, बहु आवेशों के मध्य बल एवं अध्यारोपण का सिद्धांत। तो देखो दोस्तों, इससे पहले वाला जो टॉपिक था कूलाम का नियम, यदि आपने पढ़ लिया है, अच्छे से समझ में आ गया है, तो देखो दोस्तों, उसमें हमने देखा था कि जब कूलाम का नियम केवल दो आवेशों के लिए कार्य करता है, केवल दो आवेशों के मध्य जब हमें Force निकालना हो, केवल दो चार्ज के मध्य, तो दो आवेशों के मध्य हमें बल का मान ज्ञात करना हो तो लगेगा कूलाम का नियम। ठीक दोस्तों, केवल दो आवेशों की बात हो रही है, एक क्यू वन आवेश और क्यू टू आवेश, दो आवेश हो गए। लेकिन यदि दोस्तों, यदि यहाँ पर क्या हो जाए, दो से अधिक आवेश हो जाए तो क्या होगा? तो दोस्तों ये कंडीशन यहाँ पर लागू होगी। यदि दो से अधिक आवेशों की बात की जाएगी तो यहाँ पर जो कूलाम का नियम है वो यहाँ पर लागू नहीं होगा। कौन सा होगा फिर? जो अध्यारोपण का सिद्धांत है वो यहाँ पर क्या होगा, लागू होगा। ठीक है दोस्तों, तो आज के जो वीडियो में वीडियो है इसमें हम अध्यारोपण के सिद्धांत के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो देखो दोस्तों, अध्यारोपण का सिद्धांत, principle of superposition, इसमें क्या बताया गया है कि दो से अधिक आवेशों के मध्य बल अध्यारोपण के सिद्धांत से ज्ञात करते हैं। कितने आवेशों से अधिक? दो से अधिक आवेश, तीन हो, चार हो, चाहे कितने ही हो, दो से अधिक आवेशों की अगर बात हो जाएगी तो वहाँ पर लगेगा अध्यारोपण का सिद्धांत। यदि केवल दो आवेशों के मध्य बल निकालना हो तो वहाँ पर कौन सा लगेगा? वहाँ पर लगेगा कूलाम का नियम। ठीक दोस्तों, अध्यारोपण के सिद्धांत के अनुसार अनेक आवेशों की उपस्थिति में किसी एक आवेश पर लगने वाले परिणामी बल का मान अन्य आवेशों द्वारा अभिष्ट आवेश पर स्वतंत्र रूप से अलग-अलग लगाए गए बलों के सदिश योग, सदिश योग के बराबर होता है। ठीक है दोस्तों, ये हो गया जो बल निकालना है, बल का फॉर्मूला ये हो जाएगा F equal to F one plus F two plus F three plus dot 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 F N. यदि हमारे पास कितने आवेश हो, एन आवेश हो, एक से अधिक आवेश हो गए, यदि आवेशों की संख्या एन होगी तो यहाँ पर फॉर्मूला लगेगा ये F vector equal to F one vector plus F two vector plus F three vector plus dot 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 plus F N vector. तो दोस्तों ये फॉर्मूला है किसका, अध्यारोपण का सिद्धांत। ठीक दोस्तों, यहाँ पर क्या है कि किसी एक आवेश पर लगने वाले परिणामी बल का मान अन्य आवेशों द्वारा अभिष्ट आवेश पर स्वतंत्र स्वतंत्र रूप से अलग अलग लगाए गए बलों, अलग अलग बल कौन से हो गए, ये हो गया एफ वन, अलग अलग एफ एफ टू हो गया, ये एफ थ्री हो गया। तो अलग अलग जो बल हैं उनके सदिश योग, इनका सदिश योग हो गया, ये इनका सदिश योग हो गया, तो इनके सदिश योग के बराबर होगा बल हमारा वो। तो ये फॉर्मूला हो जाएगा अध्यारोपण का सिद्धांत का। ठीक है दोस्तों, अनेक आवेशों की उपस्थिति में लगने वाला बल, इसको समझने के लिए देखो इसको डायग्राम, इस डायग्राम में इसको समझने का प्रयास करते हैं इसकी थ्योरी से। देखो, माना कि एक निकाय जिसमें एन स्थिर बिंदु आवेश उपस्थित हैं, कितने हैं, एन स्थिर बिंदु आवेश उपस्थित हैं। आवेशों की संख्या कितनी है यहाँ पर, आवेशों की संख्या बताई गई है एन, जिनके मान क्रमशः है कितने हैं, Q one, Q two, Q three और क्यू एन है। इसमें क्यू जीरो आवेश पर लगने वाले परिणामी बल का मान हमें ज्ञात करना है। कौन सा है क्यू जीरो, ये देखो, ये है क्यू जीरो आवेश पर लगने वाले परिणामी बल का मान हमें ज्ञात करना है। इस आवेश से अन्य आवेशों की दूरियां कितनी है, R one zero, R two zero, R three zero और आर एन जीरो. कौन सी दूरी, ये देखो, ये है क्यू जीरो। क्यू जीरो आवेश से क्यू वन आवेश की दूरी कितनी है, कौन सी है ये दूरी बीच वाली कितनी है, R one zero vector, sorry R one की आर वन जीरो कैप। फिर यहाँ पर कितनी है, जो क्यू टू आवेश है, क्यू टू आवेश के बीच की दूरी कौन सी हो गई, ये वाली हो गई। तो ये वाली दूरी कितनी है, आर टू जीरो कैप। फिर है जो क्यू थ्री आवेश है, इनके बीच की दूरी कितनी हो गई, आर थ्री जीरो कैप, ये हो गई। ठीक है दोस्तों, तो ये इनके बीच की क्या है, दूरियां हैं। ठीक है दोस्तों, फिर देखो, और ये दो इनके स्थिति सदिश हैं। क्यू वन आवेश का स्थिति सदिश कितना है, क्यू वन आवेश का है आर वन वेक्टर, और क्यू टू का कितना है, ये आर टू वेक्टर है, ये क्यू थ्री का कितना है, ये है आर थ्री वेक्टर। ठीक है दोस्तों, और क्यू जीरो का कितना है, क्यू जीरो का है ये आर जीरो वेक्टर। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखो ये है आर जीरो वेक्टर दोस्तों, ये आर जीरो वेक्टर है ये।
फिर देखो दोस्तों, जो यहाँ पर बल लगेगा, ठीक दोस्तों, जो बल लग रहा है क्यू वन क्यू ज़ीरो आवेश पर, क्यू वन आवेश के कारण जो बल लगेगा वो बल लग रहा है एफ जीरो वन, और क्यू जीरो आवेश पर क्यू टू आवेश के कारण जो बल लगेगा वो है F F zero two vector. फिर क्यू थ्री आवेश के कारण क्यू जीरो आवेश पर जो बल लगेगा वो है कितना, एफ जीरो थ्री वेक्टर। ठीक दोस्तों, तो ये है जो हमारा डायग्राम, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्स है और ये जेड एक्स है। फिर देखो, फिर दिया गया है कि क्यू जीरो आवेश पर लगने वाले परिणामी बल का मान कौन सा हो जाएगा, एफ जीरो। ठीक दोस्तों, एफ जीरो बराबर F zero one F zero two plus F zero three dot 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 F zero N vector. ठीक दोस्तों, तो ये फॉर्मूला कहाँ से आया, अध्यारोपण का जो सिद्धांत है इसमें अब देखो अभी अभी हमने पढ़ा था, ये ये फॉर्मूला यहाँ पर लगेगा। टोटल हमारा जो Force है ये कौन सा है, क्यू जीरो आवेश पर लगने वाला। देखो ये कौन सा है, क्यू जीरो आवेश पर लगने वाला बल। हमें जो टोटल Force निकालना है वो निकालना है इस पॉइंट पर, क्यू जीरो क्यू जीरो आवेश पर। तो दोस्तों यहाँ पर जो बल लगेगा वो कितना हो जाएगा, एफ नोट यानी एफ जीरो। तो इन जो सभी बल लग रहे हैं अलग अलग वो कितना हो जाएगा, F zero one vector F zero two vector plus F zero three vector plus dot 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 plus F zero N vector. ठीक है दोस्तों, फिर देखो ये फॉर्मूला लगने के बाद क्या होगा, ये फॉर्मूला लगने के बाद फिर पहले इस बल का मान निकालेंगे, फिर इस बल का मान निकालेंगे, फिर इस बल का मान निकालेंगे और फिर इस बल का मान निकालेंगे। अब देखो दोस्तों एफ जीरो वन ये क्या है, एफ जीरो वन है, देखो ये रहा एफ जीरो वन, ये है Force. ये Force कौन सा है, केवल इन दो आवेशों के मध्य है, क्यू वन और क्यू जीरो आवेशों के मध्य जो बल लगेगा, दो आवेश हो गए, तो यहाँ पर दो आवेश है, दो आवेशों की बात हो रही है, तो यहाँ पर दोस्तों कौन सा लगेगा नियम, जो कूलाम का नियम है वो यहाँ पर काम करेगा अपना। ठीक है दोस्तों, देखो क्यू जीरो आवेश पर क्यू वन आवेश के कारण लगने वाला बल कितना है, क्यू जीरो वन बराबर कितना हो जाएगा, Q zero one equal to K Q zero Q one upon R one zero square और आर वन जीरो के। तो दोस्तों ये कहाँ से आया है, ये आया है हमारा कूलाम के नियम से। आपने सभी पढ़ा है, जो पीछे वाला वीडियो है उसमें हमने यही ये जो टॉपिक है इसकी इसी के बारे में हमने चर्चा की है, कूलाम के नियम के बारे में। यदि आपने वो पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसको अवश्य देख लीजिए, क्योंकि जब तक आपको कूलाम का नियम नहीं आएगा तब तक आपको ये टॉपिक भी समझ में नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसमें क्या होता है, फिजिक्स में कड़ी से कड़ी जुड़ती है। अगर आपको पीछे वाले टॉपिक क्लियर हैं तो आगे वाले टॉपिक्स अपने आप ही क्लियर होते जाएंगे। फिर देखो दोस्तों, जहाँ आर वन जीरो कैप एकांक सदिश है, इसको बोला जाता है यूनिट वेक्टर।
जिसकी दिशा Q1 आवेश से Q0 आवेश की ओर है। इसकी दिशा की साइड है Q1 आवेश से Q0 आवेश की ओर। देखो Q1 आवेश से Q0 आवेश, ये देखो इसकी दिशा की साइड से है, बल की दिशा इस साइड, तो Q1 से Q0 की ओर। फिर देखो दोस्तों ये आ गया हमारा समीकरण नंबर एक। फिर देखो इसी तरह से निकालेंगे हम Q0 आवेश पर Q2 आवेश के कारण लगने वाला बल, ये किस तरह से आ जाएगा, ये भी आ जाएगा कूलाम के नियम से, क्योंकि यहाँ पर भी केवल कितने आवेशों की बात हो रही है, यहाँ पर भी दो आवेशों की। दो आवेश कौन कौन से हो गए, Q0 और Q2। तो इनके मध्य जो बल लगेगा वो भी कहाँ से आएगा, वो भी आएगा कूलाम के नियम से। ठीक है दोस्तों, फिर ये आ गया हमारे पास कूलाम के नियम से कितना आ गया, F zero two K Q zero Q two upon R two zero square R two zero K. तो यहाँ से आ जाएगा समीकरण नंबर दो। तो हमारे पास समीकरण दो आ गए। यहाँ पर क्या है, जहाँ आर टू जीरो कैप एकांक सदिश है, यूनिट वेक्टर है, जिसकी दिशा क्यू टू आवेश से क्यू जीरो आवेश की ओर है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप मेरी बात को अच्छे से समझ रहे होंगे। फिर देखो इसी प्रकार से हमने एफ एफ जीरो वन निकाल लिया, एफ जीरो टू निकाल लिया, एफ जीरो थ्री आ जाएगा कितना, के क्यू जीरो। ठीक है दोस्तों, K Q zero Q three upon R three zero square. यहाँ पर देखो दोस्तों, यहाँ पर ये जो जीरो है क्यू जीरो, ये यहाँ पर सभी में कॉमन आ रहा है। हमारे पास चेंज क्या हो रहा है, क्यू वन, फिर यहाँ पर आ गया क्यू टू, यहाँ पर आ गया क्यू थ्री, इस तरह से ये चेंज हो रहा है। क्यों? क्योंकि हम निकाल रहे हैं, पहले तो निकाला हमने क्यू जीरो से क्यू जीरो आवेश पर क्यू वन आवेश के कारण लगने वाला बल, फिर निकाला हमने क्यू जीरो आवेश पर क्यू टू आवेश के कारण, फिर हमने निकाला क्यू थ्री आवेश के कारण क्यू क्यू जीरो आवेश पर क्यू थ्री आवेश के कारण लगने वाला बल। तो इसलिए जो यहाँ पर क्यू जीरो है ये तो रहेगा यहाँ पर स्टेबल। ठीक है दोस्तों, जो चेंज हो गए वो कौन कौन से चेंज होंगे, क्यू वन, क्यू टू और क्यू थ्री। फिर फिर आ जाएगा हमारे पास, हमारे हमने जो आवेश लिए थे वो कितने लिए थे हमने, एन एन आवेश लिए थे। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, एफ जीरो थ्री की जगह कितना आ जाएगा, थ्री की जगह बढ़ता जाएगा थ्री फोर फाइव सिक्स। यहाँ पर हमारे पास आवेश कितने हैं, एन, तो कितना हो जाएगा एफ जीरो एन। इसी तरह फिर K Q Q zero Q N upon R N zero square R N zero K. तो हमारे पास ये आ गए समीकरण तीन चार, एक दो तीन, हमारे पास चार समीकरण यहाँ पर आ गए। ठीक है दोस्तों, फिर हमने फिर हमें निकालना है परिणामी बल। कौन सा परिणामी बल, एफ नोट। ठीक है, कहाँ से, अध्यारोपण के सिद्धांत से। ये कैसे निकलेगा, हमने अध्यारोपण का सिद्धांत पढ़ा था कि अभीष्ट आवेश पर लगने वाले परिणामी बल का मान अलग अलग आवेशों द्वारा लगने वाला बल, ये कौन सा है, ये तो बल है एफ जीरो वन, ये कौन सा है? एफ जीरो टू, ये है एफ जीरो थ्री, ये कौन सा है? एफ जीरो एन। तो ये जो सभी अलग अलग बल है इनका जो योग है वो किसके बराबर हो जाएगा? अभिष्ट आवेश पर लगने वाले बल के बराबर। किसके बराबर? अभिष्ट आवेश कौन सा हमारे पास? F zero, F naught, F zero. ठीक दोस्तों, इसको एफ नोट भी बोल सकते हैं, एफ जीरो भी बोल सकते हैं, ये बात है। ठीक है, ये हो गए अलग अलग आवेशों द्वारा लगने वाला बल, कूलाम के नियम से निकाला हमने ये। ठीक दोस्तों, फिर क्या है देखो, फिर यहाँ से कॉमन क्या आ रहा है वो निकालेंगे, F naught, F naught vector, फिर के यहाँ पर कॉमन आएगा, एक तो आ जाएगा के कॉमन आ जाएगा, एक आ जाएगा क्यू जीरो, के क्यू जीरो यहाँ से कॉमन आ गया, यहाँ पर से फिर यहाँ से क्या बचेगा? Q one upon R one zero square R one zero cap plus Q two upon R two zero square R two zero cap plus Q three upon R three zero square R three zero cap plus dot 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 हमारे पास फिर ये आ जाएगा। फिर देखो दोस्तों, फिर इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, F naught vector equal to K Q zero, summation में, समेशन के रूप में लिखेंगे इसको। ठीक है, समेशन के रूप में किस तरह से लिखेंगे, क्योंकि जो संख्या है, संख्या को लेते हैं हम आई बराबर, कहाँ से स्टार्ट हो रही है, स्टार्ट, ये कौन सा बल है, एफ वन, कौन सा है, एफ जीरो वन है, तो यहाँ से आई बराबर कितना आ जाएगा, आई बराबर आ जाएगा वन। आई बराबर कितना आ गया हमारे पास, आई बराबर आ गया वन, आई बराबर वन, और हमने जो आवेश की संख्या ली थी वो कितनी ली थी, एन, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, एन आ जाएगा। फिर जहाँ पर भी वन है वहाँ पर तो रखेंगे आई, तो यहाँ पर वन है तो क्यू आई, क्यू आई का मतलब क्या है, आई की मतलब, आई का मतलब होता है वन से लेके टू थ्री फोर फाइव इस तरह एन एन तक। ठीक है दोस्तों, फिर इसी तरह से, फिर इसी तरह से नीचे बटे में आ जाएगा R I zero, R I zero, फिर आर आई जीरो केप, तो हमारे पास ये फॉर्मूला आ जाएगा। फिर देखो दोस्तों, फिर एफ नोट, फिर हमने यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पर के की वैल्यू पुट की है, के की वैल्यू कितनी होती है, one upon four pi epsilon naught. ठीक दोस्तों, one upon four pi epsilon naught, ये होती है के की वैल्यू। फिर देखो summation I equal to one से N Q I upon R I, R I zero, R I zero K, तो हमारे पास ये जो आ जाएगा फॉर्मूला कौन सा, अभिष्ट आवेश पर लगने वाले परिणामी बल का मान। ठीक है दोस्तों, सभी आवेशों द्वारा अभिष्ट आवेश पर लगने वाले परिणामी बल का मान हमारे पास आ जाएगा।
तो दोस्तों हमारा ये टॉपिक है ये कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको जो भी मैंने आज जो टॉपिक पढ़ाया है आज का आपको बिल्कुल समझ में आया होगा। यदि कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और दोस्तों इसकी पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आज ही हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।